नमस्कार, मैं डॉक्टर वंदना हूँ, senior consultant pulmonology Sanar International Hospital में। आज हम बात करेंगे Obstructive Sleep Apnea के बारे में। Obstructive Sleep Apnea एक ऐसी बीमारी है जो नींद में होती है। नींद में जो हमारी हवा की नली है, ऊपरी हवा की नली, उसका बंद हो जाना और उससे ऑक्सीजन की कमी हो जाना, उसको Obstructive Sleep Apnea कहते हैं। Obstructive Sleep Apnea ज़्यादातर उन लोगों में पाया जाता है जो ओबीज़ होते हैं, जो मोटापे के शिकार होते हैं, या जिनका नेक सर्कमफ्रेंस काफ़ी ज़्यादा होता है, या इसके और भी कारण हैं जैसे कि कुछ एनाटॉमिकल डिफेक्ट जैसे रेट्रोग्नाथिया, पीछे की तरफ जॉ होना, या टंग का बहुत मोटा होना, या इसके और भी कई कारण हैं। इसकी जो लक्षण हैं वो रात में नींद का टूटना, रात में खराटे आना, दिन के समय, सुबह के समय ऐसा लगना कि रात में पूरी नींद अच्छी नहीं हुई है, दिन में चिड़चिड़ापन होना, मूड अच्छा नहीं होना, गाड़ी चलाते समय नींद आना या बैठे-बैठे झपकियाँ लेना, आ, ये इसके मुख्य लक्षण हैं। अब अगर किसी की रात में किसी को Obstructive Sleep Apnea है तो उससे रात में हर बार सांस रुकने की वजह से ऑक्सीजन की कमी हो रही है। इसका प्रभाव हमारे बॉडी में जितनी सिक्रीशंस, हार्मोन और केमिकल की हो रही हैं, उसकी वजह से इस तरह के मरीज़ों का मेटाबॉलिक कॉम्प्लिकेशंस और काफ़ी ज़्यादा बॉडी पे होता है। जैसे अगर किसी को बीपी है तो बीपी अनकंट्रोल्ड होना या शुगर का अनकंट्रोल्ड होना, और अगर नहीं है तो stroke six to seven times stroke का बढ़ना, रिस्क फैक्टर बढ़ना, sixty to seventy percent risk of cardiac event जैसे हार्ट अटैक का बढ़ना, ये सारे इसके कॉम्प्लिकेशंस हैं। जो Obstructive Sleep Apnea का ट्रीटमेंट है उससे पहले हम थोड़ा सा उसके डायग्नोसिस के बारे में बात करते हैं। डायग्नोसिस में इससे ये आ, कुछ questionnaires होते हैं जो हम मरीज़ से पूछते हैं, वो क्वेश्चनर बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा, इसमें एक SleepStudy जांच होती है जिसको polysomnography बोलते हैं, वो रात में सोते समय करते हैं। वो इंस्टीट्यूशनल मतलब हॉस्पिटल में भी हो सकता है और होम बेस्ड SleepStudy भी हो सकती है पेशेंट की। उसमें हम देखते हैं कि एक घंटे में पेशेंट की सांस कितनी बार रुक रही है, उसके एरिथमिया तो नहीं हो रहा है, उसकी हार्ट की गति कैसी है, और बाकी अन्य जानकारी उससे मिलती है हमें। जब एक बार SleepStudy की डायग्नोसिस हो जाती है, then patient को हम सीपैप रिकमेंड करते हैं, और सीपैप की प्रेशर हर मरीज़ के लिए एक अलग प्रेशर रिक्वायरमेंट होती है। सीपैप का मतलब होता है कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। ऐसा समझिए जैसे एक ट्यूब है, एक पाइप है और उसकी में रुकावट आ गई है, वो बंद हो गई है, तो कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर से हम उस पाइप को, अपर एयरवे को हम ओपन रखते हैं रात में, जिससे कि हमारा शरीर में ऑक्सीजन बिल्कुल मेंटेन रहे और कम ना हो और सारी मेटाबॉलिक कॉम्प्लिकेशन से हम बच सकें। स्लीप एपनिया का मैनेजमेंट और ट्रीटमेंट जितनी जल्दी हो जाए पेशेंट्स के लिए उतना अच्छा है, क्योंकि इसका इफ़ेक्ट और कॉम्प्लिकेशंस जो बॉडी पे है वो बहुत ही फेटल है।
इसका प्रिवेंशन भी इम्पॉर्टेंट है, जैसे अपने बॉडी वेट को बढ़ने ना दें, बीएमआई को चेक में रखें, लाइफस्टाइल अच्छी रखें, खान पान अच्छा रखें, गैजेट से सोते समय दूर रहें, डिनर का टाइम फिक्स करें एंड HealthyLifestyle अपनाएं।